अस्सलाम आलेकुम दोस्तों, हमारे यूटूब चेनल तारिक 4U में आपका इस्तक्बाल है, मैं हूँ आपके साथ तारिक अनवर नदवी, आज मैं हाजिर हुआ हूँ, इमपेज सीरीज का सबक नमबर 9 के साथ, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, सेव, सेव एस, कलेक प्लेस और इंपोर्ट के बारे में, हमारे वीडियो को अखिर तक देखिए, इन्शालला बिल्कुल तफसील से हम एक-एक को इस्तेमाल करके बताएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं, यह हमारे पास एक इमेज टैप का बना हुआ है, अब इसको हम महफूज करके रखना चाहते हैं, किसी एक फाइल में ताके कभी हम दो बारा इसमें कुछ और लिखना चाहें, इसी डिजयर में किसी और के नाम के साथ लिखना चाहें, इसको लिख सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं, किसी को दे सकते हैं, किसी इक पास बेज सकते हैं, तो सब से पहले से को महफूज रखने के लिए हमें save करना पड़ता है किसी file में तो save करने के लिए हम file menu के जाएंगे और यहां से save के जरीए से इसको हम save कर देंगे यह file हमारा already test one के नाम से save है तो हम इस पे dash जैसे click करेंगे यह देखिया हमारा option आ रहा है दिखाया कि यह सेव हो चुका है सेव का shortcut की है Ctrl-S जिस तरीके से हम यहां से किसी मेटर को सेव करते हैं उसी तरीके से हम कीबोर्ट के जरीए से आसानी के साथ उसको सेव कर सकते हैं जैसे इसको कुछ changing के बाद सेव करना चाहा है जैसे यहां पर मुफ्तितप उस्मानी साथ का नाम है यहां हम किसी और का नाम दे करके सेव कर सकते हैं जैसे मैं नाम चेंज किया हूँ अब फिर से मैं इसको सेव करना चाहता हूँ तो जैसे सेव पे किलिक राइए ये फाल हमारा सेव odore हो जाएगा जैसे सब्सक्राइभter AGारेब टख़राएब इस नाम से इसको हम Ctrl S के जरिये से भी सेव कर सकते हैं इसके बाद का option हमारा सेव एज का जिसका shortcut एक है Ctrl पलस R प्लस S हम direct keyboard के ज़िरे से save as कर सकते हैं जिस तरीके से हम file में आकर करते हैं अब save और save as में क्या फर्क है जब हम कोई file save करते हैं तो वो एक नाम से हमारा महिफूराता है Save as उस वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब हम इसी mater को किसी और के नाम के साथ save करना चाहते हैं तो उस वक्त हम save as के इस्तिमार करते हैं हमारी सारी डिजाइनिंग यही रहती है यही मेटर रहता है सिर्फ हम कहीं नाम चेंज करना चाहें कुछ भी इसके अंदर चेंज करना चाहें तो आराम से चेंज करके और दूसरे एक नाम से उसी file को बना सकते हैं जैसे यहां पर हमी मौलान सल्मा नद्वी नाम है यहां पर हम किसी और का नाम दे करके इसको save as करके देखाते हैं जैसे मौलान महमूद मदनी के यहां नाम डाल लिए अब सेम मेटर है सेम डिजाइन है और इसको हमें इनके नाम से एक file बनाना है तो उस वक्त हम file में जाएंगे और save as पर क्लिक करेंगे यहां हमारा नाम save करने का option आगया है जैसे यह page हमारा पहले से test one के नाम से save था अब हम इसको कोई और नाम दे करके save करेंगे तो यह निया file हमारा बनके तयार हो जागा जो test one जो हमारे यह file बणा हुआ है यह महफूज हो जाएगा हमारे फाइल में जो save as के लिए हम नया file बना रहे हूं यह देखिए महमूद मदनी के नाम से यह file हमारा आ गया है जो हमारा पहला फायल था टेस्ट 1 के नाम से वो हमारा बन्द हो गया जो save as करके हम नया फायल बनाएं वो हमारे सामने खुल करके आ गया है यह फर्ग है save as और save में सेव में हमारा वही फाइल में पूल जाता है हम उसी फाइल को किसी और के नाम के साथ बनाना चाहते हैं तो सेव एस का इस्तेमाल करते हैं उसके बाद का option हमारा collect for Output collect for Output का भी सीव एस ही के तरक्या जाता है लेकिन दोनों में फर्क यह है कि जब हम Save As के इस्तेवाल करते हैं जो हम नया फाइल बनाते हैं वो फाइल हमारे सामने खुलता है और पुराना वाला फाइल बंद हो जाता है लेकिन Collect For Output में हम जो नया फाइल बनाते हैं बंद के वो बंद हो जाता है और जो फाइल हमारा पहले से खुला हुआ था वही करके दिखाते हैं जैसे इसके क्लिक करेंगे यह फिर से हमें नाम सेव करने का ऑप्शन दिया है यहां पे हम नाम चेंज कर देते हैं जैसे हम शहाबुद्दीन के नाम से यह फाइल को सेव करते हैं, यह देखिए, जो हमारा पहले से फाइल कुला हुआता है, मौलाना महमूद बन्री के नाम से, वही खुला हुआ है, और जो हम अभी नया फाइल क्रियेट किया है, जो इनका डूबलिकेट बनाए है, वो बन कर करके एक महफूज हो गया है, उसको हम देख सकते हैं फाइल के अंदर, जैसे देखिए, यहां पर हमारा से वह गया होगा, यह देखिए, यह शहाबुद्दीन के नाम से जो अभी हम कलेक्ट फार और पूट का फाइल बनाएं थे, वो यहां करके महफूज हो गया है, यह फ महार बनाएं जी बिए और और जी से एक फाइल में से जाझा सावर जाता है, इस इसको पूभ हो जाता है, यह पर यहcom genuinely right call तूग है, उसके बाद का पूप्शन का है, इसका में इसका इसका इस तरह की डिखा होता है, पाइज में पक्चर वगराया and पैज की कनघन जरिये लेकिन इसके जरिये से जब हम कोई तस्वीर लाते हैं पेज पे तो वह काफी बड़ी होती है जिसको सेट करना काफी दुश्वार होता है इसलिए इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है लेकिन हम अभी इसको इस्तेमाल करके देखाएंगे अभी यह आपको बलोक दिख रहा है इस पे करजर काम नहीं कर रहा है यह उस वक्त अनबलोक होगा इसके जरिये से उस वक्त तस्वीर लाए जाएगी जब हम यह एरो टूल या सिलेक्शन टूल जिसको कहते हैं यह हमारा सिलेक्ट होगा तब वह अनबलोक होगा जैसे हम इस पे सिलेक्ट करेंगे अब इसको द के तस्विर आ गई है जैसा пять प्यक्राप प्रतुम में यह संदे हैंlish अब इसको में हम यहां से चोटा बड़ा भी कर सकते हैं यह देखिए कट जा रहे ही तस्वीर उटा बड़ा करने में लेकिन इस तरीके से तस्वीर लाकर सेट करने में काफी दुश्वारी होती है जिसके वज़ए से हम इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं उसके बाद का option है import का जिसका shortcut की है ctrl плюс y ctrl y के जर्गे से हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और यह भी तस्वीर ही लाने के लिए इस्तेमाल क्या जाता है अगर हमको इसमें कोई तस्वीर सेट करनी हो यहां पे यहां पे कहीं पे भी कोई तस्वीर सेट करनी हो तो हम उसको इंपोर्ट के जरिये से तस्वीर लाकर के सेट कर सकते हैं यह भी हमारा अभी बलोक है यह उस यह बलोग और इसमें जरिये से हमें को कोफूएं तस्वीर लानी आए सो च के सकते हैं अब यह देखे picture टूल यहां ले लिये हैं अब इसमें picture तस्वीर को लाने के तीन तरीके हैं जैसा के मैं सबक नमबर पांच में detail के साथ बताये था picture टूल में कि हम दो तरीके से picture ला सकते हैं एक तो यह है कि picture टूल लेने के बाद direct इस पे हम double click करेंगे तो यह हमारे सामने file खुल करके आजाएगा जो भी हम तस्वीर डालना चाहें डाल सकते हैं दूसरा option था कि हम insert में जाके यहां से कोई भी picture ला सकते हैं अब एक तीसरा option यह है जैसे हम को एक picture टूल टूल डाव करेंगे तो यहां से हम इंपोर्ट के जरीए भी पिक्चर ला सकते हैं जैसे हम एक पिक्चर लाकर के देखाते हैं जैसे देखिए जब प्लेस के जरीये से हम पिक्चर लाये थे तो वो काफी बड़ी थी और छोटे करने में कट जा रही थी वो तस्वीर अब यहां हम इसके जरीए से लाए हैं, इसको आसानी के साथ हम सेट कर सकते हैं, यहां से जैसा कि मैं पिक्चर टूल में डीटेल के साथ बताया था, पिक्चर एडिटिंग के बारे में यहां से हम पूरी तरीके से इसको सेट कर सकते हैं, अगर यह वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बिल आइकन को जरूर दवाएए ताके हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे असलाम आले